दोस्तों अगर आप अपने घर में Tile लगवा रहे हो या लगवाने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में Tile खरीदने से लेकर Tile लगवाने तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें होते हैं वो आपसे डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, आपको वीडियो को पूरा देखना है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल SUNVIJ CONSTRUCTIONS में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करते हैं तो आपको Tile खरीदने से पहले Tile की Basic Knowledge होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन सी Tile कहाँ पे लगती है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट भी यही है, Basic Knowledge. तो मैं इसमें आपको बताऊंगा कि आपको कौन सी Tile कहाँ पे लगानी है। दोस्तों मार्केट में दो तरह की टाइलें आती हैं, विट्रीफाइड और सेरेमिक। सेरेमिक जो होती है वो वॉल के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और जो विट्रीफाइड होती है वो सीमेंटेड होती है, तो वो हैवी यूज़ के लिए, जैसे जो अपना फ्लोर होता है वहाँ पे यूज़ होती है, ठीक है। आजकल लोग किचन में या बाथरूम में विट्रीफाइड यूज़ कर लेते हैं, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको Tile खरीदते टाइम ये ध्यान में रखना है कि आपको Tile कहाँ पे लगानी है, फ्लोर पे या वॉल पे, जैसे जहाँ पे लगानी है उसी हिसाब से आपको वो Tile खरीदनी है। दोस्तों Basic Knowledge के बाद जो दूसरा पॉइंट आता है वो आता है Contractor Selection का, ठीक है। आपने कॉन्ट्रैक्ट जिसको देना है उसकी सिलेक्शन कैसे करें। सबसे पहले दोस्तों आपको जो भी आपको Contractor सेलेक्ट करना है उसका जो ओल्ड काम है, पिछला जो काम है, आपको उसका जो उसने कर रखा है वो देख के आना है कैसा करा, क्योंकि बाद में दोस्तों जो कम एक्सपीरियंस वाले मिस्त्री का जो काम होता है ना, कुछ टाइम बाद जैसे फ्रंट में कोई Tile लगाई, उनको इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होती कि कहाँ पे वो एडेसिव इस्तेमाल करे, कहाँ पे सीमेंट इस्तेमाल करे, तो थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, कंप्लेंट आ जाती है। फ्लोर में भी मैंने कई जगह पर देखा है कि Tile में आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि वो नीचे से गैप आ जाता है Tile में, अच्छे से नहीं लगती है, तो वहाँ वो जब वो आवाज़ आएगी तो Tile टूट जाती है। ये कंप्लेंट थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं पे आ जाती है। तो आप जब भी Contractor सेलेक्ट करें तो ये बातें ध्यान में रखें, उसका पिछला काम देख के ही उसको सेलेक्ट करें। दूसरा जो हमारा टॉपिक है वह है ट्रेंड का। इसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, आपको जो आपके एरिया में जो भी एक Tile की अच्छी सी दुकान पड़ती है उस पर जाना है दोस्तों। कोई छोटी दुकान पर आप जाओगे तो आपको ट्रेंड का नहीं पता लगेगा। उनके बाद जो सामान पड़ा होता है, जो स्टॉक पड़ा होता है, आपको वही दे देते हैं वो। आप एक अच्छी दुकान पे जाओ, बड़े शोरूम में जाओ, आपको वहाँ पे जो Tile का ट्रेंड है, जो लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है वो देखने को मिलेगा। तो आप उस हिसाब से आपको सिलेक्शन में उसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। ट्रेंड के बाद दोस्तों हम चलते हैं स्टॉक पे। अब शोरूम पे आप गए हो, Tile आपने सेलेक्ट कर लिया है, और Tile सेलेक्ट करने के बाद आपको जो शोरूम के ओनर है उनसे पूछना है कि इस Tile का उनके पास स्टॉक कितना पड़ा है और इसकी अवेलेबिलिटी कितनी है, ये Tile आएगी दोबारा या नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों एक्चुअली में होता क्या है कि आपने Tile परचेज कर ली और थोड़े सा काम रह गया, अगर मैं आपको Tile दोबारा से लेनी पड़ी तो आपको मार्केट में Tile मिलती नहीं है। तो आप एक बार स्टॉक टैली करके ही दुकान से उस Tile उस Tile को परचेज करें। दोस्तों स्टॉक के बाद चलते हैं कलर सिलेक्शन पे। अब आप शोरूम पे जाते हो, शोरूम पे टाइलें देखते हो, ठीक है, आपको शोरूम पे टाइलें कुछ अलग दिखेगी, क्योंकि वहाँ की जो लाइटिंग होती है उनका सिस्टम कुछ और होता है, नेचुरल लाइट का कुछ और होता है। आप जब जब भी कोई Tile सेलेक्ट करते हो उसको एक बार ही आप शोरूम से बाहर नेचुरल लाइट में ले जाके जरूर देखें, क्योंकि नेचुरल लाइट में वो Tile आपको अलग दिखेगी और जो आर्टिफिशियल लाइट है उसमें वो Tile का कलर आपको अलग दिखेगा। तो ये बात आप हमेशा अपने ध्यान में रखें।
और दूसरी बात, जब आप घर में Tile लगवा रहे हो तो मेरी सजेशन तो यही रहेगी कि आप लाइट कलर यूज़ करें। लाइट कलर से आपको रोशनी प्रॉपर मिलती है रूम में, ठीक है। डार्क कलर में रूम में रोशनी कम रहती है। और बच्चों के रूप में आप दो कलर यूज़ कर सकते हो, अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के वहाँ पे चल जाएगा। वैसे आप लाइट कलर का ही यूज़ करें। दोस्तों अगला जो हमारा टॉपिक है वो है डैमेज स्टॉक। दोस्तों एक्चुअल में होता क्या है, आप Tile सेलेक्ट कर लेते हो और ग्राउंड से Tile सेलेक्ट होकर आपके घर भी चली जाती है। फिर जब उन घर पे उनके बॉक्सेस खोले जाते हैं तो कई काफ़ी तरह टाइलों के किनारे टूटे होते हैं। आप फ़ोन करते हो ओनर को, ओनर आपको कहता है नहीं जी नहीं, हमारे यहाँ से ठीक गई है, ये रास्ते में टूटी है या आपके घर जाके टूट गई है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आपका स्टॉक लोड हो रहा होता है आपको वहाँ पे जाके अपनी आंखों के सामने स्टॉक को लोड करवाना है, Tile चेक करके ही लेनी है। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है ब्रांड और नॉन ब्रांड। अब आप क्या चूज़ करें, ठीक है दोस्तों। वैसे तो ये आपका पर्सनल मैटर है क्योंकि ये बजट से रिलेटेड है। आप अपने बजट के हिसाब से चलिए, आपका बजट अच्छा है तो आप ब्रांड के साथ जाइए, आपका बजट लिमिटेड है तो आप नॉन ब्रांड के साथ भी जा सकते हो। वैसे मैं आपको नॉन ब्रांड ही सजेस्ट करूंगा बजट के हिसाब से, ठीक है। उसमें होता क्या है दोस्तों, जब एक बार बॉक्स खुल जाते हैं, आपके घर में Tile लग जाती है, उसके बाद किसी को नहीं पता होता है ब्रांडेड है या नॉन ब्रांडेड है, सब एक जैसी दिखती हैं। हाँ दोस्तों, वैसे ब्रांड का फ़र्क तो होता है, अच्छी क्वालिटी में ब्रांड में आपको रेंज भी ज़्यादा मिलती है, ठीक है, डिजाइन भी ज़्यादा मिलते हैं। आपका बजट अच्छा है तो आप ब्रांड के साथ जाइए, बजट अच्छा नहीं है तो आप नॉन ब्रांड यूज़ कीजिए, कोई इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, लाइफ ठीक रहती है दोनों की, ऐसी कोई बात नहीं है। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Tile की क्वालिटी, ठीक है दोस्तों। Tile में एक कॉमन प्रॉब्लम होती है और ये ब्रांडेड में भी आ जाती है और नॉन ब्रांडेड में भी आ जाती है। आपको करने का, जब आप Tile सेट कर लो उसके बाद आपको Tile के पाँच से सात पीस फ्लोर पे बिछा के देखने हैं, ठीक है। फिर उनमें चेक करना है कि किसी Tile का पेट तो नहीं उभरा हुआ है या कोई किनारा या कोई गुनिये में गुनिये में है Tile या नहीं है। ये चीज़ें आपको उसी टाइम पे चेक कर लेनी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं Tile के साइज़ की, आपको साइज़ कैसे सेलेक्ट करना है। दोस्तों अगर आपका कमरा दस बाय बारह साइज़ का है तो आप उस दो बाय दो की Tile लगवाएं, इससे बड़ी ना लगाएं, नहीं तो आपकी आपका जो रूम है वो छोटा दिखेगा। आपका उसको लॉबी वगैरह साइज़ बड़ा है तो आप उसमें बड़ी Tile लगवा सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं Tile टेक्सचर की। इसमें हमारे पास तीन प्रकार की Tile आती हैं, ग्लोसी, मैट और नॉन स्लिपरी। दोस्तों जो ग्लोसी tiles होती हैं वो काफ़ी सुंदर दिखती हैं, उनमें सफाई भी अच्छे से हो जाती है, तो वो आपको लॉबी में अपने रूम्स में वहाँ पे इस्तेमाल उसका करिए आप। उसके बाद जो नॉन स्लिपरी होती है उसका यूज़ बाथरूम में, जैसे आपको पता ही है कि वहाँ पे पानी का काम होता है तो वहाँ पे उसको बाथरूम में उसका इस्तेमाल करिए। और उसके बाद जो ओपन एरिया है हमारे, वहाँ पे आप मैट और साथ में नॉन स्लिपरी दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हो, मैट भी कर सकते हो, नॉन स्लिपरी भी कर सकते हो। दोस्तों अब मैं Tile स्टॉक से जुड़े आपको दो मेन टिप्स बताता हूँ। सबसे पहले तो जब दोस्तों आपको Tile परचेज करनी है तो दुकानदार से उसी टाइम पे Tile वापसी की बात खोल लेनी है कि बाई चांस कोई स्टॉक बच जाता है तो दुकानदार उसको वापसी ले ले। जो दोस्तों दूसरी बात है वो ये है कि आपको जितने भी आपके घर में Tile लगनी है उसका दस परसेंट Tile एक्स्ट्रा लेके रखनी है घर में।
ताकि कि बाई चांस कभी फ्यूचर में आपकी एक दो Tile एक दो पीस कहीं से टूट जाए तो आप उसको रिप्लेस करवा सको। तो आपको मिनिमम दस परसेंट Tile, जितनी भी घर में आपकी Tile लगी है दस परसेंट Tile उसकी एक्स्ट्रा लेके घर में साइड में रख लेनी है। अब हम बात करते हैं कि आपको एडेसिव और सीमेंट कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए। आपको घर के फ्लोर में हमेशा सीमेंट ही यूज़ करना चाहिए, एडेसिव यूज़ ना करें। एडेसिव से आपकी कॉस्ट बढ़ेगी। मजबूती तो सीमेंट में भी काफ़ी आती है, काफ़ी अच्छी मजबूती होती है सीमेंट में फ्लोर के मामले में। जब आप कोई सेरेमिक या विट्रीफाइड Tile वॉल के लिए इस्तेमाल कर रहे हो तो वहाँ पे आपका हमेशा एडेसिव यूज़ करना है, और ख़ासकर तो आपको फ्रंट एलिवेशन पे तो एडेसिव ही यूज़ करना है, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर हमेशा माइनस प्लस होता रहता है, धूप भी आती है, बाहर का एरिया होता है, तो वहाँ पे हमेशा मजबूती ज़्यादा चाहिए होती है वॉल पे, तो हमेशा एडेसिव यूज़ करें। और आपको विट्रीफाइड Tile आप किचन में या बाथरूम में बड़ी Tile दो बाई चार कोई बड़ी Tile लगा रहे हो तो उसमें मजबूती ज़्यादा चाहिएगी, तो आपको वहाँ पे भी एडेसिव ही यूज़ करना है, वहाँ पे सीमेंट यूज़ नहीं करना है। बाकी दोस्तों आप जानना चाहते हो आजकल Tile लगाने का लेबर रेट क्या चल रहा है, तो हमने एक अपनी डिटेल वीडियो अपने चैनल पे डाली हुई है, आप आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो। दोस्तों उस वीडियो में हमने घर में Tile लगाने के सभी तरह के रेट डिटेल में बताए हुए हैं, तो आप वो वीडियो जरूर चेक करें। अब दोस्तों हमारे पास जो लास्ट टॉपिक है वो थोड़ा सा अलग टॉपिक है, ठीक है, वो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप ये ट्राई करके जरूर देखिएगा। मान लीजिए दोस्तों आपके पास कोई बाथरूम है, थर्ड फ्लोर पे सेकंड फ्लोर पे यूज़ उसका यूजेज नहीं है, ऐसे ही पड़ा, आपको उसमें Tile लगवानी है, या आपके पास कोई वॉशिंग एरिया है जहाँ पे कोई जाता नहीं है, सिर्फ आप ही जाते हो, ठीक है, आपको थोड़ा सा वो एरिया है और आपको उसके लिए Tile लेनी है, तो आपको करना है क्या, शोरूम पे जाना है, जो शोरूम के ओनर है उनसे आपको बात करनी है, क्योंकि उनके पास कोई बचा हुआ स्टॉक पड़ा है कि जैसे कि कोई जिस स्टॉक का ट्रेंड चला जा चुका है वो स्टॉक पड़ा हो, या कोई स्टॉक बच जाता है उसका नया लोट नहीं आता, तो उसको क्या आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ तक आपको वो दे देंगे, ठीक है। आप वो उनसे बात करके वो स्टॉक ले सकते, इसमें आपको थोड़ी बजट में हेल्प मिलेगी आपको। तो आप ये जरूर ट्राई करके देखिएगा दुकान पे जाके। अगर हाँ, ये आप ट्राई जब ही कीजिएगा जब आपके पास थोड़ा एरिया हो, आपने थोड़ी जगह पे Tile लगवानी हो कि सिर्फ सिंगल बाथरूम में या वॉशिंग एरिया वगैरह में, तो आप हाँ उसमें आपको हो सकता है चॉइस ना मिले, आपके आपके पसंद का कलर ना मिले आपको, ये चीज़ हो सकती है। लेकिन चलो वहाँ पे कोई देखेगा नहीं, एक फॉर्मेलिटी आपको करनी है कि Tile लगा के वहाँ पे छोड़नी थी, तो आपको फिफ्टी परसेंट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट ऑफ तक आपको Tile आराम से मिल जाएगी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आप नीचे रेड कलर का बटन देख रहे हो, सिर्फ आपको उस पर छोटा सा हल्का सा क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।